बहुत बहुत स्वागत। आप देखना शुरू कर चुके हैं एमपी अब तक, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। भोपाल से बड़ी खबर, बाल बाल तीन लोगों की जान बची है। चलती कार में भीषण आग लगी और कार सवार तीन लोगों ने किसी तरह कूदकर अपनी जान बचाई है। बिरला मंदिर के पास की पूरी घटना है। तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं किस कदर आग लगी और इसके बाद बाल बाल तीन लोगों की जिंदगी बची। जब हम बार बार ये कहते हैं कि चलती कार से लोगों ने जलती कार से लोगों ने कूदकर अपनी जान बचाई, इसके मानी ये आप समझिए, जैसे ही गाड़ी में आग लगती है सबसे पहले अगर उसकी कोई चीज जाम होती है वो होती है उसकी गेट, विंडो। और यही वजह है कि हादसे के तत्काल बाद, आग लगने की घटना के बाद जान बचना बहुत मुश्किल हो जाता है। कार सवार तीन लोगों ने कूदकर अपनी जान बचाई है। भोपाल की ये तस्वीरें News अठारह मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ सबसे पहले आपको ये तस्वीरें दिखा रहा है। तो भोपाल से ये तस्वीरें, बाल बाल तीन लोगों की जान बची है। बिरला मंदिर के पास की यह घटना है। चलती कार में आग लगी। आग लगने की वजह अब तक साफ नहीं हो पाई है। तीन लोग इसमें सवार थे, तत्काल इन्होंने कूदकर अपनी जान बचाई। बिरला मंदिर के पास यह घटनाक्रम रहा और जैसे ही यह आग लगने की घटना हुई, आसपास भीड़ लोगों की लग गई। सृष्टि को बचाना है, इस नाम में सब कुछ है, इस नाम में सब कुछ है। सीहोर के मंगावली गांव का यह पूरा मामला है। बोरवेल में तीन साल की मासूम गिर गई है। सूचना मिलने के बाद तुरंत रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। कलेक्टर, एस पी, प्रशासनिक टीम मौके पर मौजूद है। बच्ची का नाम सृष्टि कुशवाहा है। खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस मामले पर लगातार नजर रखे हुए हैं। बच्ची को रेस्क्यू करने के निर्देश दे दिए गए हैं। बोरवेल में ऑक्सीजन पहुंचाई जा रही है। पैरेलल एक गड्ढा खोदा जा रहा है, जो आमतौर पर इस तरह की घटना के बाद सबसे पहला तरीका होता है रेस्क्यू का। सृष्टि को बचाना है और आपकी दुआ, आपकी प्रार्थना वो असर कर सकती है जो इन मशीनों में नहीं। लिहाजा जहां है, जिस हाल में है, जिस परिस्थिति में है, सृष्टि के लिए दुआ करिए। तकरीबन ढाई से तीन साल की मासूम बच्ची, हलचल नजर आ रही है, अच्छी बात है। और अब पैरेलल एक गड्ढा खोदा जा रहा है, इसे आपकी दुआओं की दरकार है। और नीचे वो भी देखते रहिए कब कब कहां कहां हादसे हुए। आपने जो मौत के कुएं खुले छोड़ रखे थे वो कब कब काल बन गए, वो नीचे आप देखते रहिए। न्यूज अठारह पर ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, रेस्क्यू की तस्वीरें। ग्राउंड जीरो पर न्यूज अठारह की टीम मौजूद है। मंगावली गांव का ये पूरा मामला है। खेलते वक्त ये बच्ची गिरी और अब इस बच्ची को आपकी दुआओं की दरकार है। लगातार एन डी आर एफ, S D R F की टीम यहां पर रेस्क्यू में जुटी हुई है।
पिता ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
खेल रही थी सर यहीं पे घर के पास से खेलती खेलती इधर आ गई थी सर भग के वो।
कितने बजे का टाइम है, कितने बजे की बात होगी राहुल?
दो सवा दो के बजे की टाइम है सर ये। उसकी मम्मी उधर ही थी, उसकी मम्मी पकड़ने आ रही थी आ रही थी इतने में वो पता नहीं यहाँ आई और इस ऐसी अंदर चली गई सर।
ये किसका खेत है रो, ये रोहित?
ये हमारे इनका है, गोपाल भैया का।
अच्छा, कौन लगते हैं आपके वो?
हमारे ये दो तीन महीने पहले हुआ था।
कब हुआ था बोर ये? तो ये।
जो रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है उससे आप संतुष्ट हैं?
जी बिल्कुल संतुष्ट है अभी तक।
और लगातार न्यूज़ अठारह शुरुआत से ही यहां पर बना हुआ है। वासु आपको नजर आ रहे होंगे, वासु के पास आपको लिए चलेंगे। वासु, क्या कुछ अपडेट सृष्टि से जुड़ा हुआ?
बिल्कुल ललित, देखिए अब सीहोर के मंगावली गांव में एक बड़ा दुखद हादसा हुआ है। तीन वर्ष की सृष्टि मासूम बच्ची खेलने के दौरान बोर में गिर गई। वही सूरत हाल जो लगातार हमने पिछली घटनाओं में भी देखा, चाहे बैतूल की बात हो या फिर अन्य जगहों की बात हो, बोर लोग लापरवाही पूर्वक खुले छोड़ देते हैं और उसमें मासूम फंस जाते हैं और फिर कहीं ना कहीं जो जोखिम है वो सीधा उनकी जान पर बनाता है। पिछले करीब छह सात घंटे से जो रेस्क्यू ऑपरेशन है ललित जी वो जारी है और आप तस्वीरों में यहाँ पर देखेंगे N D R F S D R F की टीम्स ने यहाँ पर मोर्चा संभाला हुआ है। बताया जा रहा है कि तीन सौ फीट गहरा सूखा ये बोर है जिसमें करीब तीस फीट की गहराई पर जो बच्ची है वो फंसी हुई है और यहाँ पर एक पैरेलल गड्ढा बनाने का काम, जो डिगिंग का काम है वो यहाँ पर चल रहा है। आधे दर्जन से ज्यादा जो मशीनें हैं जिसमें पोकलेन जैसी भी जैसी मशीनें, ड्रिल मशीनें शामिल है, उनकी मदद से यहाँ पर खुदाई की जा रही है। और जब पैरेलल डेप्थ तक ये पूरा गड्ढा बन जाएगा उसके बाद एक टनल बनाई जाएगी, जिस टनल के जरिए ये कोशिश होगी कि सृष्टि तक पहुंचा जा सके। लेकिन उसमें कितना समय लग जाएगा ये फिलहाल कोई भी शासन प्रशासन का यहाँ पर जो अधिकारी हैं, जो जिम्मेदार हैं, वो स्पष्ट रूप से नहीं बता बता पा रहे हैं। बहरहाल जो सृष्टि है उसके लिए दुआओं का दौर लगातार जारी है। आप देखेंगे कि जहां जो घटना स्थल है उसके चारों ओर पुलिस की बैरिकेटिंग है, बड़ी संख्या में ग्रामीण यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, परिवार के सदस्य जो है वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, दुआएं कर रहे हैं, प्रार्थनाएं कर रहे हैं। और दूसरी तरफ अजय आपको वो तस्वीर भी दिखाएंगे, उस बोर की तस्वीर दिखाएंगे जहां पर जो बच्ची है वो गिरी हुई है, फंसी हुई है। ये ऑक्सीजन सिलेंडर्स यहाँ पर आपको नजर आ रहे होंगे और जो पाइप्स हैं उनके जरिए ऑक्सीजन अंदर गड्ढे में भेजने का जो काम है वो किया जा रहा है। कैमरा भी अंदर डाला गया है। हालांकि ये बताया जा रहा है कि थोड़ा सा समय हो चुका है जब से आ, कोई भी जो मूवमेंट है वो बहुत ज्यादा नोटिस आ, नहीं किया गया है, तो एक लंबा समय छह घंटे भी हो चुके हैं। तो संभावित संभावत सी बात है कि बच्ची जो है वो थक गई होगी, परेशान होगी और निश्चित तौर पर एक बड़ी जंग वो इस समय लड़ रही है। लेकिन इसके बावजूद उम्मीदें हैं, दुआएं हैं, प्रार्थनाओं का जो दौर है वो भी यहाँ पर लगातार जारी है। जनप्रतिनिधि भी यहाँ पर मौजूद हैं। दूसरी तरफ एक मुश्किल भी यहाँ पर खड़ी हो गई है। थोड़ा सा जो बैतूल में हमने सूरत हाल ललित जी देखा था, कुछ वैसी ही परेशानी, वैसी ही तस्वीरें यहाँ पर भी सामने आ रही है। पथरीली जमीन जो है यहाँ पे वो निकलकर सामने आई है। खुदाई के दौरान ग्यारह बारह फीट की खुदाई के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हल्के हल्की चट्टाने हैं, जो रॉक्स हैं, वो यहाँ पर निकलकर सामने आए हैं, जिसके चलते खुदाई का जो काम है वो थोड़ा सा और ज्यादा चुनौतीपूर्ण हो गया है। हालांकि उसके बावजूद जो शासन प्रशासन के अधिकारी हैं वो पूरी मुस्तैदी के साथ यहाँ पर डटे हुए हैं।
हाँ
डेढ़ बजे के करीब ये पूरा हादसा हुआ था और प्रशासन की टीम को ढाई बजे के करीब इस पूरी घटना की सूचना मिली और उसके बाद से ये पूरा ऑपरेशन जारी है।
जी
जी।
जी जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद वासु। आगे भी आपके जरिए अपडेट हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे। लगातार ये रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है, लेकिन कुदरती रोशनी यानी सूरज के बाद थोड़ी दिक्कत रेस्क्यू में जरूर जाती है। अगली बड़ी खबर, दमोह का गंगा जमुना स्कूल। इसे लेकर प्रशासन एक तरफ एक्शन कर रहा है, दूसरी तरफ खुलासों की फहरिस्त चल पड़ी है। स्कूल में धार्मिक शिक्षा दी जा रही थी, बच्चों को इसके लिए बाध्य किया जा रहा था।
पोस्टर विवाद के बाद गंगा जमुना स्कूल का सच भी सामने आने लगा है। स्कूल में धार्मिक शिक्षा दी जा रही थी, यही नहीं बच्चों को इसके लिए बाध्य तक किया जा रहा था। यकीन न हो तो बच्चों की जुबानी सुनिए।
तिलक लगा के जाते थे तो वो लोग मिटवा देते थे और हाथ में कलावा बांध के जाते थे तो वो लोग कहते कि ये नहीं पहन के आया करो और मारते थे।
कौन करता था ये सब कुछ?
सर बड़े सर
कौन थे बड़े सर?
बड़े सर
क्या क्या कहते थे?
वो कहते थे कि ये सब पहन के नहीं आया करो, स्कूल में नहीं चलता। सर उर्दू नहीं बनती थी हमसे तो वो लोग ज़बरदस्ती उर्दू पढ़वाते थे।
हिजाब के लिए बोलते थे कि हिजाब पहन अंदर आओगे वरना भगा दिए जाओगे।
हिजाब कहाँ से आया था?
उन लोगों ने स्कूल से दिया था।
कैसे पहन के जाते थे उसको?
उसको इतना चेहरा बस दिखता था, बाकी पूरा ढका रहता था।
घर से पहन के जाते थे?
स्कूल बाहर पहना देते थे।
स्कूल का सच भले अब एक एक कर सामने आ रहा है, लेकिन ये सब कुछ हो रहा था जिला प्रशासन की नाक के नीचे। पोस्टर विवाद के बाद डी ई ओ पर क्लीन चिट देने का आरोप था। इसे लेकर हिंदू संगठनों ने डी ई ओ पर कालिख फेंकी। वहीं स्कूल शिक्षा मंत्री ने भी माना कि अधिकारियों ने लापरवाही बरती है। डी ई ओ को हटाने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। मंत्री ने कलेक्टर की भूमिका पर भी सवाल खड़े किए हैं।
वहां के जिला प्रशासन को, वहां के कलेक्टर को तत्काल कार्रवाई करके उसके खिलाफ कार्रवाई सुनिश्चित करना चाहिए था, लेकिन जिला प्रशासन यानी कलेक्टर लगातार प्रेस में आकर के उसको बचाव करने के बयान दे रहे हैं। ये घोर आपत्तिजनक है। स्कूल शिक्षा विभाग ने निर्णय किया है तत्काल उस डी ओ को हटाना, साथ में उनकी क्या भूमिका रही है, उनकी लापरवाही क्या रही है, उसको भी जांच के दायरे में हम ले रहे हैं।
स्कूल ने विवाद बढ़ने पर माफी मांग ली थी, लेकिन क्या माफी मांगने से जो आरोप स्कूल पर हैं वो मिट जाएंगे? लिहाजा शिक्षा के मंदिर में जो कुछ हो रहा था वो सच सामने जरूर आना चाहिए। साथ ही स्कूल में अगर धर्म विशेष की शिक्षा दी जा रही थी तो कड़ी कार्रवाई किए जाने की जरूरत है।
पूरे घटनाक्रम का दूसरा पहलू भी है, वो भी हम आपको बताएंगे। शिक्षकों के धर्मांतरण के मामले में नया मोड़ आ गया है। शिक्षकों ने धर्मांतरण को स्कूल से जोड़ने को गलत करार दिया है। मुस्लिम धर्मगुरु स्कूल का बचाव भी कर रहे हैं।
गंगा जमुना स्कूल की ये तस्वीरें हैं। हिजाब पहने छात्रों में कई हिंदू लड़कियां भी हैं। वहीं स्कूल की प्रार्थना पर भी सवाल है। प्रारंभिक जांच में शिक्षकों के धर्म परिवर्तन का तथ्य भी सामने आया था। इस बीच स्कूल की तीनों शिक्षिकाओं ने अपना पक्ष रखा है। इन लोगों का कहना है कि स्कूल में ज्वाइन करने से पहले ही उन लोगों ने धर्म परिवर्तन कर लिया था।
धर्म परिवर्तन के बारे में कुछ जानता नहीं है और हमारे मोहम्मद सर, हाजी मोहम्मद इदरीस सर, उनका इस बारे में इस मैटर से लेके कोई संबंध नहीं है। हम लोग का वो पर्सनल डिसीजन था, तो इस बात को आप स्कूल से क्यों जोड़ रहे हो?
आपका अभी जो नाम है अशफा शेख है, अफसा शेख, इसके पहले आपका क्या नाम था?
अफशा शेख जी। जी, मेरा नाम दीप्ति श्रीवास्तव।
परिवार की सहमति से हुआ था?
जी, मेरी खुद की सहमति, जब मैं बालिग हो गई, मुझे संविधान भी ये अधिकार देता है कि मैं अपनी स्वेच्छा से धर्म को मान सकती हूँ।
प्रेम विवाह था।
जी, प्रेम विवाह।
पहले मेरा नाम प्राची जैन था। उसके बाद जब मेरा निकाह सत्ताईस एक दो हज़ार चार में हुआ और वो ही मेरी मर्जी से हुआ, किसी का दबाव नहीं था। स्कूल का तो बिल्कुल नाम जो लिया जा रहा है, बार बार मीडिया ले रही है हाजी सर का, हाजी सर का इसमें कोई रोल नहीं है।
इन लोगों ने कलेक्टर को आवेदन दिया और स्कूल पर धर्म परिवर्तन कराने के आरोपों को गलत बताया। वहीं मुस्लिम धर्म गुरु ने भी पूरे मामले पर प्रतिक्रिया दी। उनका कहना था कि जांच से पहले ही स्कूल को धर्मांतरण का अड्डा मान लिया गया, ऐसा करना ठीक नहीं है।
ये जांच चल रही है। मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि जांच हो रही हो, जो भी जांच में आएगा इंशाअल्लाह ताला फिर उस पर बात की जाएगी। मगर अभी फ़िलहाल जो देखा जा रहा है उसको पूरा प्री प्लान ऐसा कर दिया गया है कि जैसे वो वहाँ पे स्कूल ना हो, वो एक धर्म परिवर्तन कराने का अड्डा बना हुआ।
शिक्षकों के द्वारा धर्मांतरण को लेकर अगर कहीं बात सही भी है तो इस मामले की तह तक जाने की जरूरत है। धर्मांतरण मर्जी से किया गया ये कह देने से बात खत्म नहीं हो जाती। वजह क्या थी ये जानना भी जरूरी है। लिहाजा जांच चल रही है। उम्मीद है दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
इधर इंदौर में पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह का एक अलग रूप देखने को मिला। दरअसल रेसिडेंसी कोठी पर दिग्विजय सिंह जैसे ही मीडिया से बात करने के लिए हॉल में कुर्सी पर बैठे, वहां पहले से खड़े congress कार्यकर्ताओं से उन्होंने कहा कि सभी कार्यकर्ता हॉल से बाहर हो जाएं, जो यहां रुकेगा उनसे मैं नहीं मिलने वाला। कुछ कार्यकर्ता बाहर हो गए, लेकिन जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया कुछ कार्यकर्ता पीछे खड़े हुए नजर आए और बस फिर आ गया दिग्विजय सिंह को गुस्सा।
चलो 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 दाओ बाहर चलो, दाओ मैं आ रहा हूँ, दाओ रुक जा, मैं आ रहा हूँ, चल बाहर चल, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ।
उठकर वो कार्यकर्ताओं पर बरस पड़े, खुद धक्का देकर कार्यकर्ताओं को हॉल से बाहर निकाला, गेट बंद कर दिया।
चल भैया मैं, मैं सब मिलूँ, सबसे मिलूंगा।
इसके बाद उन्होंने कहा कि congress में यदि डिसिप्लिन आ जाए तो वो कभी चुनाव नहीं हार सकती।
ओ साहब चलो बाहर चलो।
bjp ने ले ली चुटकी। नरेंद्र सलूजा पुराने कांग्रेसी और नए भाजपाई, उन्होंने कहा कि राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान की बात करते हैं और दिग्विजय सिंह की मोहब्बत की दुकान इंदौर में देखने को मिल गई।
तीन ट्रैक congress में डिसिप्लिन आ जाए ना तो कभी चुनाव नहीं हार सकती। अभी तुम रुक तो जाओ।
देखिए, कहने को तो दिग्विजय सिंह जी कह रहे हैं कि वो प्रदेश की छाछठ हारी हुई सीटों पर जा रहे हैं, उस क्षेत्र में congress को जिताने के लिए काम कर रहे हैं, congress को जोड़ने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन लगातार उनके विवादास्पद बयान सामने आ रहे हैं, उनके वीडियो सामने आ रहे हैं। आज इंदौर के अंदर कार्यकर्ताओं को देखकर पत्रकार वार्ता वाले हॉल में भड़क उठे, आपा खो बैठे और एक तरह से मारने के लिए दौड़ पड़े और उनको कमरे से बाहर करा, दरवाजे की कुंडी लगा दी। यह इनकी मोहब्बत की दुकान है। जो राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान की बात करती थी करते हैं, वो मोहब्बत की दुकान हम दिग्विजय सिंह जी की देख रहे हैं।
तो ये पूरा घटनाक्रम निकलकर सामने आया। सहयोगी अरुण हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अरुण के पास हम आपको लिए चलेंगे किस तरीके का पूरा घटनाक्रम था। अपने कार्यकर्ताओं पर दिग्विजय भड़क गए और इसी को लेकर ये तमाम बातें, चूंकि मोहब्बत की दुकान बहुत चर्चा में है आजकल, यहां से लेकर कहां कहां तक चर्चा में है, यही वजह है कि इस मोहब्बत की दुकान पर bjp हमलावर है। तो सहयोगी अरुण हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अरुण के पास हम आपको लिए चलेंगे और इस पूरे घटनाक्रम को लेकर भी उनसे चर्चा करेंगे। अरुण आपको नजर आ रहे होंगे। अरुण, ये घटनाक्रम भी बताएं और एक और महत्वपूर्ण बात जो दिग्विजय कह रहे हैं कि अगर congress में डिसिप्लिन आ जाए, यही अगर और मगर है कि सालों पुरानी पार्टी लगभग अतीत की कगार पर है। जी
बिल्कुल, देखिए, congress विधानसभा का चुनाव जो मध्य प्रदेश में इस साल होने वाला है उसको पूरी एकजुटता के साथ लड़ने की तैयारी कर रही है। congress के जो रूठे हुए कार्यकर्ता हैं, जो असंतुष्ट कार्यकर्ता हैं, उनको मनाने का काम किया जा रहा है। इन रूठे हुए असंतुष्ट कार्यकर्ताओं को जमीनी स्तर पर जमीनी स्तर पर मनाने की जो जिम्मेदारी है वो दिग्विजय सिंह को दी दी गई है। लेकिन दिग्विजय सिंह भड़क जा रहे हैं, उनको गुस्सा आ रहा है। अभी कुछ दिन पहले ही बुरहानपुर में वो अल्पसंख्यक विभाग के जिलाध्यक्ष है, पर भड़क गए थे और उन्होंने से कहा था कि आप यहाँ से चले जाइए। उसके बाद खंडवा में उन्होंने कह दिया था कि भाड़ में जाए congress, आपको जो बोलना है बोलिए। और आज इंदौर का भी यही घटनाक्रम हुआ कि जब दिग्विजय सिंह मीडिया से बात करने के पहले तो मीडिया पे ही भड़क गए। जब उन्होंने देखा कि मीडिया के लोग उनकी बाइट लेने के लिए पहुंचे हैं तो उन्होंने कहा कि आज मैं मीडिया से कोई बात नहीं करूंगा, और ये कहते हुए वहां से निकल गए। लेकिन बाद में उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और बाद में वो आए और उन्होंने जैसे ही वो कुर्सी पर बैठे मीडिया से बात करने के लिए, उन्होंने चुटकी बजाते हुए congress कार्यकर्ताओं से कहा कि आप लोग बाहर हो जाइए। उन्होंने जो जिलाध्यक्ष हैं सदाशिव यादव और यहाँ के प्रभारी हैं महेंद्र जोशी, उन दोनों से कहा कि आप लोग इन कार्यकर्ताओं को बाहर करिए हॉल से, और कार्यकर्ताओं से भी आग्रह किया कि आप लोग बाहर चले जाइए, मैं उन्हीं लोगों से मिलूंगा जो लोग यहाँ से बाहर चले जाएंगे, जो यहाँ बैठे रहेंगे उनसे आज मैं नहीं मिलूंगा। लेकिन कुछ कार्यकर्ता तो उनकी बात मान गए और बाहर हो गए, लेकिन फिर भी कुछ कार्यकर्ता उनके पीछे खड़े रहे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू की, उनकी नज़र पीछे कार्यकर्ताओं पर गई तो फिर वो अपना आपा खो बैठे और उन कार्यकर्ताओं को उन्होंने हॉल से बाहर किया, उनको धक्का दिया और बाहर कर दिया और गेट बंद करा दिया। उसके बाद उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू की।
हाँ जी, बिल्कुल
तो जो दिग्विजय सिंह का जो गुस्सा था वो सातवें आसमान पर पहुंच गया था और वो कार्यकर्ताओं पर से अपना आपा वो खो बैठे और काफी नाराज भी वो हुए। और उन्होंने एक बात और जरूर कही कि।
जी जी जी। चुनावी सीजन में आसमान पर पहुंचा यह गुस्सा सातवें आसमान से जमीन पर ला देता है, यही सबसे बड़ा पेच है। बहुत बहुत धन्यवाद अरुण इस तमाम जानकारी के लिए। अगली खबर पीसीसी दफ्तर से जुड़ी हुई। भोपाल के पीसीसी दफ्तर में जय श्री राम के जयकारे और साथ ही साथ दफ्तर भगवा में नजर आया, congress का दफ्तर। दरअसल पीसीसी में congress नेताओं ने हनुमान चालीसा पढ़ी, बजरंग सेना के कार्यकर्ता भी पीसीसी दफ्तर पहुंच गए। bjp छोड़कर congress में शामिल होने के लिए पीसीसी के दफ्तर पहुंचे। दीपक जोशी के नेतृत्व में बजरंग सेना पीसीसी के दफ्तर पहुंची। कमलनाथ ने यह बयान भी दिया इस मौके पर कि धर्म राजनीति का मुद्दा नहीं।
ये याद रखिए, इतना निवेश तो पूरे देश में नहीं आता जो आप कह रहे हैं मध्य प्रदेश में आएगा। ये क्या मजाक है। ये आज नाटक की, नौटंकी की, घोषणाओं की जो राजनीति है, क्या ये हमारे प्रदेश को सुरक्षित रख सकती है? अभी बात करी हमने धर्म की। धर्म आचार का विषय है, विचार का विषय है, राजनीतिक प्रचार का विषय है। ये हमें याद रखना है, राजनीतिक प्रचार का विषय नहीं है। हम जब राजनीति को मंच पर लाते हैं, ये हम कौन से रास्ते पर चलना चाहते हैं।
इधर लव जिहाद के मामलों को लेकर साध्वी रितंभरा ने कहा कि बेटियों को दानवों के खिलाफ दुर्गा बनना चाहिए। उन्होंने बेटियों से आह्वान किया कि दुर्गा वाहिनी में शामिल होना चाहिए। साध्वी ने यह भी कहा कि गुंडे, मवाली और छद्म वेश धारण करने वाले बेटियों के साथ छल करने वालों की कहानी अब खत्म होनी चाहिए।
कत्ल ताकि पापियों की छाती पे चढ़कर उनको उनकी औकात बताई जा सके। स्वयं सिद्धा होना बहुत जरूरी है। गुंडे, मवाली, लफंगे लोग छदम भेष धारण करके हमारी बच्चियों के साथ छल करें, उनका अस्मिता, उनकी उनका शील लूटें और फिर उनका कत्ल कर दें, ये कहानियां खत्म होनी चाहिए। इसलिए कोई तारणहार ऊपर से आने वाला नहीं है, अपनी त्राता स्वयं बनना है। इसलिए ज्यादा से ज्यादा पुत्रियों को दुर्गा वाहिनी में शामिल होना चाहिए।
और अब पच्चीस सेकंड में खबर। दमोह डी ओ पर स्याही फेंकने के मामले से bjp प्रदेश अध्यक्ष ने किया किनारा, कहा घटना के संबंध में कानून कर रहा कार्रवाई, दोषियों को मिलेगी सजा। बालासोर ट्रेन हादसे पर दिग्विजय सिंह ने केंद्र सरकार को घेरा, कहा इंटरलॉकिंग सिग्नल्स में फॉल्ट की वजह से हुई दुर्घटना। रेल अधिकारी ने सरकार को फरवरी में ही दी थी इंटरलॉकिंग फॉल्ट की जानकारी। ग्वालियर पहुंचे उत्तराखंड के सी एम पुष्कर सिंह धामी, शिवराज सरकार के कामकाज की तारीफ, विपक्षी एकता पर उठे सवाल। छतरपुर में दलित दूल्हे की बारात पर हमला, सूचना पर पहुंची पुलिस पर भी पथराव, पुलिस ने पचास के खिलाफ दर्ज किया मामला। देवास में गबन करने वाले पटवारियों पर गिरी गाज, कलेक्टर ने सात पटवारियों को किया निलंबित, सी ए जी की ड्राफ्ट रिपोर्ट में हुआ था खुलासा। खंडवा में दसवीं की छात्रा से दुष्कर्म, छात्रा ने जहर पीकर जान देने की कोशिश की, पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया। शिवराज कैबिनेट की कल अनौपचारिक बैठक, सी एम हाउस में होगी मंत्रियों के साथ बैठक, लाडली बहना योजना को लेकर हो सकती है चर्चा। bjp नेता शैतान सिंह के सामने congress का गुणगान, सामाजिक कार्यकर्ता ने किया गुणगान, कार्यकर्ता को सुनकर bjp नेता अवाक रह गए। कूनो पहुंचे केंद्रीय वन मंत्री भूपेंद्र सिंह, वन विभाग के अधिकारियों के संग बैठक, चीतों की मौत पर नहीं दिया कोई बयान। और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही, खबरें जारी हैं।